Hello guys, once again welcome back to my channel. आज का जो वीडियो रहने वाला है वो मुझको जो कमेंट्स मिल रही है आपकी ओर से उसके रिलेटेड है, और वो जो कमेंट्स है वो करंटली GTU 100 activity points के रिलेटेड है। काफ़ी सारे स्टूडेंट को 100 एक्टिविटी जो पोर्टल है उसमें एरर दिखा रहा है, सर्वर डाउन हो रहा है, या फिर आप लॉगिन तो करते हो लेकिन एक्टिविटी ऐड नहीं कर पाते हो, तो वो जो सब प्रॉब्लम हो रही है उसके रिलेटेड आज का एक वीडियो है। तो जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ, जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी वीडियो देखने के बाद। तो वो आपको कैसे फॉलो करनी है, तो स्पेशली लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में ही आपको सब कुछ करना है, ठीक है, क्योंकि फ़ोन में ये सपोर्ट नहीं करता है। वो मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो कोई भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हो उसमें आपको क्या करना है कि GTU 100 activity point या फिर GTU 100 point activity करके सर्च करना है। तो सर्च हो जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो दो 100 एक्टिविटीज़ पॉइंट के रिलेटेड वेबसाइट दिखेगी। फर्स्ट एंड जो दूसरी है उन दोनों की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन यहाँ पर मोस्टली प्रॉब्लम क्या हो रही है, किस वेबसाइट में स्टूडेंट का सर्वर डाउन हो जा रहा है, तो वो जो फर्स्ट हमारी जो वेबसाइट है उसमें कि यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो वो लोड ही होता रहता है और सर्वर डाउन करके एरर आ जाएगी। यहाँ पर 1-2 मिनट में आपको दिखाने वाला हूँ लाइव करके, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबा खींच सकता है, लेकिन मैं जो आपको ट्रिक बता रहा हूँ वो आप परफॉर्म करना कोई लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में, तो आपको 100% पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने ट्राई किया, 10 या फिर 20 सेकेंड्स हो गए, लेकिन यहाँ पर अभी भी ये जो वेबसाइट है 100 पॉइंट्स की वो रन ही हो रही है, अभी लाइव नहीं हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो नीचे दूसरी वेबसाइट आपको दिख रही है 100 पॉइंट एक्टिविटी करके, ठीक है। वो जो फर्स्ट वाली थी वो GTU 100 activity point थी, उसमें एरर है या फिर सर्वर डाउन होने की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। आप देख लेना कि ये दोनों वेबसाइट में से आप कौन सी लिंक पे क्लिक करके एक्टिविटी ऐड करते हो, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो सेकंड वेबसाइट है उस पर चलते हैं और मैंने वहाँ पे क्लिक कर दिया और देख सकते हो कि यहाँ पर वेबसाइट लाइव होना स्टार्ट हो गई है। थोड़ा वेट करना। सो गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो दूसरे नंबर की जो वेबसाइट थी उसमें 100 एक्टिविटी पॉइंट्स के रिलेटेड रजिस्ट्रेशन यहाँ पर या फिर लॉगिन डिटेल्स है वो ओपन हो गई है, ठीक है। यहाँ पर सर्वर एरर नहीं आ रही है, लेकिन जो फर्स्ट नंबर की थी उसमें सर्वर एरर की वजह से वो लोड ही कर रही थी, वो लाइव नहीं हो रही थी।
तो यहाँ पर हमने डिटेल्स फिलअप कर दी है और कैप्चा कोड एंटर करके मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक्टिविटी अभी भी ऐड हो रही है, ठीक है। लेकिन ये सब आपको लैपटॉप की मदद से या फिर कंप्यूटर में ही करना है। ये जो सेकंड जो वेबसाइट है उसमें आप फ़ोन में करोगे तो आपको डैशबोर्ड ही दिखेगा। फ़ोन में आप डेस्कटॉप मोड एक्टिवेट करोगे तब भी ये जो चार टैब्स है कि home, add activity, display activity and edit profile, ये फ़ोन में भी करोगे तब भी नहीं दिखाई देगा। मैं आपको साइड में मेरे फ़ोन का स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा, ठीक है। और शायद थोड़े बहुत फ़ोन में भी सपोर्ट शायद हो, लेकिन मैं आपको 99% सलाह दे रहा हूँ कि ये आप किस में परफॉर्म करना, दूसरी वेबसाइट रन करना, वो लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में करना, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरा डैशबोर्ड ओपन हो गया है और ऐड एक्टिविटी पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर एक्टिविटी ऐड करने की परमिशन दे दी है, ठीक है। तो यहाँ पर से मैं एक्टिविटी ऐड कर सकता हूँ। तो ये जो दूसरी सेकंड वाली जो वेबसाइट है ना 100 एक्टिविटी पॉइंट्स के रिलेटेड, वो कम्प्लीटली वर्क कर रही है। देखो मैं आपको सब कुछ दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो ये जो सेकंड वेबसाइट है उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ से क्लिक करके लैपटॉप या फिर कंप्यूटर की हेल्प से करना। फ़ोन में ये प्रॉब्लम हो रहा है कि ये जो चार टैब्स है ना वो अवेलेबल नहीं हो रहे, तो इसलिए लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में करना, ठीक है। I hope guys कि मैंने जो आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दी वो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड इसके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर देना, तो मैं आपको चेक करके बता दूंगा, ठीक है।